हेलो फ्रेंड्स, तो यहाँ मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ घर पे मावा या खोया कैसे बनाते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत अच्छा बनता है, बहुत प्योर बनता है। आप घर पे ज़रूर इसे बनाएं। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो लीटर के करीब दूध लिया है, हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम मिल्क यूज़ किया है। फिर इसके बाद फ्रेंड्स हम इसे उबलने के लिए रख देंगे और इसे हम ऐसे एक बार चला देंगे। फिर यहाँ पे आप देखिए इसकी कितनी अच्छी तरीके से उबाल आ चुकी है। हमें ध्यान रखना है कि दूध हमारा बह ना जाए। तो इसी तरीके से हमें इसे पकने देना है। बीच-बीच में हमें थोड़ा-थोड़ा चलाते जाना है और इसे हमें पकने देना है। और बीच-बीच में हमें ऐसे इसके जो किनारे किनारों पर ऐसे लग जाता है, इसे भी इसमें निकालते जाना है और दूध में मिक्स करते जाना है और हमें इसे पकने देना है। मैंने यहाँ पे इसे लगभग एक घंटे तक ऐसे ही पकने दिया। तो यहाँ पे देखिए इसकी क्वांटिटी बिल्कुल आधी हो चुकी है और दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा भी हो चुका है। आप देखिए अब हमें इसे और पकने देना है। तो एक घंटा ये आधा होने में लगा, तो अभी एक घंटा और लगेगा ये पकते हुए। लेकिन जब हमारा दूध ऐसा गाढ़ा हो जाए और एक घंटे तक पक जाए, आधा हो जाए इसकी क्वांटिटी, तो हमें हटना नहीं है गैस के पास से, इसे चलाते रहना है लगातार। देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भाप भी बन रही है, हमें इसे लगातार चलाते रहना है, नहीं तो ये जल जाएगा। आप देखिए गाढ़ा होना शुरू हो चुका है, इसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो यस फ्रेंड्स, देखिए कितना ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसे चलाते रहेंगे। तो बस इस स्टेज पे आप देखिए घी कैसे ऊपर ऊपर आ रही है, क्योंकि फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा प्योर बनता है। अगर आप इसे घर पे बनाएं बहुत और देर नहीं करनी है, गैस हम ऑफ कर देंगे। फ्रेंड्स ये आपको गीला लग रहा है, लेकिन हम गैस बंद करेंगे क्योंकि घी वगैरह पिघला हुआ है ना, तो इसमें ऐसा गी-, गीला ये नज़र आ रहा है, तो हम इसे बंद कर देंगे। ये जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो ये अपने आप ठीक हो जाएगा। तो यस फ्रेंड्स, मज़ेदार खोया रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और हमें बताएं आपको कैसा लगा।